हेलो नमस्ते, आप सबका स्वागत है UMA Study Group में। इस वीडियो में हम जानेंगे QUAD के बारे में। QUAD क्या है, इसके अंदर कौन-कौन से देश है, उनकी लोकेशन क्या है, इसका इतिहास, स्थापना कब हुई, बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। देखो, जो QUAD है उसका सामान्यतः मतलब चार से होता है और यहाँ पर इसका मतलब है द Quadrilateral Security Dialogue, इसका मतलब है क्यू एस डी, और जिसे वर्तमान में QUAD के नाम से जाना जाता है। ये कुछ देशों के बीच था। यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देशों की प्रॉपर लोकेशन है। यह है अलास्का जो कि USA का हिस्सा है, तो इसके अंतर्गत पहला देश है USA. उसके बाद है Japan, Japan इसका मेंबर कंट्री है। ऑस्ट्रेलिया इसका मेंबर कंट्री है और अपना देश भारत जो कि इसका मेंबर कंट्री है। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो हिस्सा है यह है इंडियन ओशियन यानी हिंद महासागर, और यह है प्रशांत महासागर यानी पैसिफिक ओशियन। तो ये जो सारा हिस्सा है इसे हम बोलते हैं Indo-Pacific रीजन। तो ये जो सारे QUAD कंट्रीज है ये इसी Indo-Pacific रीजन के विकास के लिए बने हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे इसका मतलब। आगे बात करते हैं इनमें इसके बारे में। भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और Japan, ये जो चार देश हैं ये इसका हिस्सा है। अब इसका उद्देश्य क्या है QUAD का? देखो, ये इसका उद्देश्य है भारत Indo-Pacific रीजन यानी कि जो भारत और प्रशांत महासागर का क्षेत्र है उसमें लोकतांत्रिक देश के हितों, रक्षा और वैश्विक चुनौतियों का सामना करने के लिए ये जो ग्रुप, ग्रुप है वो बनाया गया है। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो एशिया है और यहाँ पर है CHINA. तो CHINA अपनी डोमिनेंस इस पैसिफिक ओशियन में हमेशा बढ़ाता जा रहा है। तो CHINA भी मानता है कि ये जो ग्रुप है वो एंटी CHINA ग्रुप है। आगे इसके बारे में बात करते हैं। QUAD जो ग्रुप है, जैसा कि मैंने आपको बताया, चार देशों का ग्रुप है जिसमें Japan, भारत, ऑस्ट्रेलिया और USA शामिल है। इनके जो QUAD कंट्रीज है उनमें एक एक्सरसाइज होती है जिसे हम बोलते हैं Malabar Exercise. जो ऑस्ट्रेलिया है वो नवीन, नवीनतम मेंबर है Malabar Exercise का। आगे इसके बारे में बात करते हैं QUAD समूह। इसकी स्थापना वैसे बात करें स्थापना के बारे में तो दो हज़ार सात में हो गई थी, लेकिन दो हज़ार सत्रह में इसका पुनर्गठन हुआ डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पर। नरेंद्र मोदी और डोनाल्ड ट्रंप सबने आपस में मिलकर इसका पुनर्गठन किया। और ये जो है विशेषकर चीन को डोमिनेंस जो पैसिफिक ओशन में बढ़ती जा रही है उसके लिए बनाया गया है। आगे इसके बारे में बात करते हैं, CHINA इसे क्यों खतरा मानता है। देखो, CHINA इसे अपने लिए आपस में खतरा मानता है क्योंकि ये जो चार देश है, फॉर एग्जाम्पल Japan है, USA है, तो ये जो देश है CHINA के आने वाले समय में CHINA सोचता है कि ये एंटी CHINA बन सकते हैं। हालांकि अभी धीरे धीरे फॉर एग्जांपल Japan है, इंडिया के साथ कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है CHINA का, तो इस वजह से CHINA मानता है कि ये एंटी CHINA पॉलिसी को अपना सकते हैं आने वाले समय में। हालांकि ये जो ग्रुप है ये लॉजिस्टिक सपोर्ट अरेंजमेंट के लिए है। आगे इसके बारे में बात करते हैं, CHINA हमेशा इसके बारे में चिंता जताता रहता है और इसके बारे में जो भी मीटिंग होती है।
फॉर एग्जांपल कोई भी मीटिंग होती है तो CHINA उसका विरोध करता रहता है। आगे इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है भारत के लिए QUAD की। फॉर एग्जांपल इसमें Japan शामिल है, Japan हमेशा भारत की मदद करता रहता है। USA इसके अंदर शामिल है, USA of course powerful country है। उसके बाद Australia, Australia भी CHINA का हमेशा से विरोधी है और भारत इसके अंतर्गत शामिल है। तो इस वजह से भी CHINA मानता है कि ये एंटी CHINA ग्रुप है। और जैसा कि मैंने आपको बताया Indo-Pacific रीजन के लिए है, तो पैसिफिक ओशन में CHINA अपनी डोमिनेंस बढ़ाना चाहता है, इस वजह से भी वो इस ग्रुप को अपना खतरा मानता है। तो मैं उम्मीद करूंगा आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर कुछ भी समझ में आया हो तो। मैं आपको अगले वीडियो में मिलूंगा। जय हिंद, जय भारत।